हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में नए ज़िले से रिक्रूटमेंट आ चुकी है। इससे पहले भी बहुत सारे ज़िलों से रिक्रूटमेंट आ चुकी है। अगर आप आपके आसपास के ज़िले वो हैं तो उनको देखने के लिए आपको क्या करना होगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है प्लेलिस्ट की। चाहे तो आप चैनल के प्लेलिस्ट से भी जाकर उन वीडियोज़ को चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं और आइडिया आपको लग जाएगा कि आपके किस किस आपके आसपास के किस किस ज़िले से रिक्रूटमेंट आई हुई है। ये एप्लीकेशन फॉर्म है जो आप यहाँ से देख सकते हो। जो ज़रूरी जानकारियाँ हैं वो मैं आपको सब्जेक्ट पहले दिखा देना चाहता हूँ, ताकि अगर आपका सब्जेक्ट नहीं बनता हो तो आपको पूरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। तो वन बाय वन हम लोग सबसे पहले सब्जेक्ट को देख लेते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। नीचे आपको अपने ज़िले का नाम लिख देना है। जी हाँ, अपने ज़िले का नाम जरूर लिखें नीचे कमेंट सेक्शन में, डिस्ट्रिक्ट का नाम, ताकि जब भी रिक्रूटमेंट आए आपके ज़िले से तो आपको जानकारी दी जाए। फिलहाल यहाँ से देख लेते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आई हुई है। देखिए, पूर्णकालिक शिक्षिका की रिक्रूटमेंट आई है और यहाँ से आप सब्जेक्ट देख सकते हो हिंदी, संस्कृत। उम्र जो है 25 मिनिमम और मैक्सिमम एज 45 साल। सैलरी आपको बाईस हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा। आगे देखो, अगर अगले पूर्णकालिक शिक्षिका की मैं बात करूँ तो विज्ञान की रिक्रूटमेंट आई है, 25 से छिया पैंतालीस वर्ष तक हो आप तो अप्लाई कर सकते हो। सैलरी बाईस हज़ार रुपये यहाँ भी सेम ही है। आगे देखिए कुछ और शिक्षिकाओं की रिक्रूटमेंट आई है। देखिए, अंशकालिक शिक्षक या शिक्षिका, यानी कि यहाँ पे मेल भी अप्लाई कर सकता है और फीमेल भी अप्लाई कर सकती है। कला, क्राफ्ट, संगीत और गृह शिल्प के रिक्रूटमेंट आई है। एज क्राइटेरिया सेम रहेगा, मिनिमम 25, मैक्सिमम 45। और जो कंसर्निंग सब्जेक्ट है उससे अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी थोड़ी कम हो जाएगी, अंठानवे सौ रुपये, यानी कि नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ आपको पर मंथ दिया जाएगा। अगला सब्जेक्ट है मैथ का, जिसके लिए आपको बाईस हज़ार रुपये सैलरी फिर से मिल जाएगी और 25 से 45 साल एज होनी चाहिए। शारीरिक शिक्षा की भी रिक्रूटमेंट आई है, बी पी एड अगर आपने कर रखा है और अंठानवे सौ रुपये आपको सैलरी यहाँ पे दी जाएगी। सहायक रसोईया की बात करूँ तो पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये। पूर्णकालिक शिक्षिका की अगर बात करूँ विज्ञान की तो यहाँ पे बाईस हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा। सहायक रसोईया के लिए फिर से पाँच हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये आपको दिया जाएगा। अब देखिए जो ज़रूरी जानकारी है ना, ये एप्लीकेशन फॉर्म तो टेलीग्राम पे अवेलेबल हो ही जाएगा आपको। जो ज़रूरी जानकारी है वो मैं बता दूँ, नियम जो है अपूर्ण यानी कि पूरा आपको भरना है। अगर आपने कुछ भी छोड़ दिया तो आपके पद जो पोस्ट है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा, आपके एप्लीकेशन फॉर्म को मान्य नहीं दी जाएगी। एक लिफाफे में एक से अधिक आवेदन पत्र आपको नहीं भेजना है, अलग-अलग के लिए अलग-अलग आवेदन पत्र आपको भेजने होंगे। आगे देख लीजिए कुछ और जानकारियाँ यहाँ पे है।
देखिए, अगर आप यहाँ पे काम करते हो पूर्णकालिक शिक्षिका या फिर मुख्य रसोईया के तौर पर, आपको रात में यानी कि रात्रि निवास करना होगा, स्कूल में ही आपको रहना होगा। ये जॉब जो है उनतीस दिन ग्यारह महीने के लिए यानी कि लगभग एक साल से ठीक एक दिन पहले तक ही आपका रखा जाएगा। लेकिन आमतौर पर क्या किया जाता है, रिन्यू कर दिया जाता है सर्विस को। अगर कोई काम करने के इच्छुक नहीं है तो उन्हें हटा दिया जाता है। और देखिए एक और बात, आपको क्या काम करना है, दो छोटे-छोटे लिफाफे आपको इसमें ज़रूर डाल देने हैं, अपना एड्रेस आपको लिख देना है और फोर्टी टू रुपीज़ का जो है डाक टिकट दोनों में चिपकाने हैं, फोर्टी टू फोर्टी टू अलग से, टोटल एटी फोर रुपीज़ का डाक टिकट आपको चिपका देना है एड्रेस लिख कर। और नीचे सारे matriculation, intermediate, graduation, BEd, TET परीक्षा, चाहे वो यूपी टेट हो, सी टेट हो, कोई भी टेट हो, अगर आपने पास कर रखी है, सेल्फ अटेस्टेड करके आपको भेज देना है। अब ये रिक्रूटमेंट कहाँ से आई है वो मैं आपको बता दूं, तो यहाँ से आप देख पाओगे कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी मैनपुरी से ये रिक्रूटमेंट आई है। इसकी आखिरी डेट जो है दोस्तों वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ से आप देख पाओगे, देखो छः छः इसकी आखिरी डेट है, यानी कि छः जून से पहले आपको अप्लाई कर देना है, अदरवाइज़ ये कंसीडर नहीं करेंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक शेयर कर दें। तीन अलग-अलग कस्तूरबा विद्यालय से रिक्रूटमेंट आई है, घिरोर, करहल और सुल्तानगंज से। स्पीड पोस्ट करके ही आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है। कोई डाउट हो तो नीचे पूछ सकते हैं। और ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगहों पे दे दिया गया है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। Have a good day.